हेलो दोस्तों, सबको जय श्री श्याम। आप लोग कैसे हैं? ये सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो सुबह का टाइम हो रहा है, मेरा सारा काम फिनिश हो चुका है, नाश्ते के बर्तन वगैरह क्लीन कर दिए हैं और धूप भी निकली आई है और कपड़े वगैरह भी मैंने धो के फैला दिए। आप लोग देख सकते हो सारे में कपड़े फैल रहे हैं फोल्डिंग वगैरह पे। और संडे का दिन है, ये संडे का ही दिन है क्योंकि बच्चे वगैरह नीचे हैं, मेरा सारा काम फिनिश हो चुका है और साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। आप लोगों को पता है संडे का दिन तो ऐसे ही चला जाता है और साढ़े ग्यारह बज चुके हैं। तो चलिए फटाफट से खाना बनाने की तैयारी करती हूँ क्योंकि सुबह का नाश्ता तो हो गया था, पराठे बनाए थे, सब्जी रखी हुई थी तो मैंने सोचा उसके साथ पराठे बना लेती हूँ। तो चलिए ना देरी करके खाना बनाने चलते हैं, मिलते हैं आप लोगों से किचन में और फ्रेंड मेरी वीडियो पर बने रहना। तो यहाँ किचन में आ चुकी हूँ, मट्ठा मंगा लिया था, आज बनाना है कढ़ी चावल क्योंकि संडे वाले दिन कुछ ना कुछ बनाना ही होता है। तो एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल दी है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच हींग, ये सारे मसाले देख सकते हो आप लोग। सूट डाल दिए एक चम्मच, सूट मैंने घर पे ही बनाई हुई थी। तो ये देखिए सारे मसाले डालने के बाद एक बड़ी चम्मच हमने गरम मसाला गिरा है, क्योंकि गरम मसाला बड़ी चम्मच इसलिए गिरा है कि उससे टेस्ट अच्छा आता है। तो ये देखिए स्वाद के अनुसार डाल रही हूँ अब नमक और ये सारी चीज़ घेर के और इसमें घेरूँगी बेसन, बेसन घेरूँगी चार बड़े चम्मच। देख सकते हो आप, हल्दी थोड़ी सी और घेर दी थी, कम लग रही थी तो मैंने ये सब चीज़ पहले घोल लिया था। अब उसके बाद देखिए बेसन डाल रही हूँ क्योंकि मसाला मिल जाता है ना अच्छी तरह से तो ठीक रहता है। तो ये देख सकते हो चार चम्मच डाल दिए हैं मैंने और थोड़ा सा और डाल दिया। आप कहते हैं ना औरतों का हाथ का तो ऐसा ही है, मैंने बड़े ही भरकर चार ही चम्मच डाले हैं, अगर वैसे छोटा था ना वो तो चार ही चम्मच बेसन डाल के तो यहाँ मैंने छोक ये घोल कर अच्छी तरह से बैटर तैयार कर लिया था। तो यहाँ भगोना रख दिया है, उसमें थोड़ी सी मेथी दाना छोटे वाली चम्मच, तो छोटी मेथी दाना डाल के अच्छी तरह से इसे भुनने देंगे, कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद जो हमने घोल तैयार करा है ये डाल दिया है इसमें। अब इसमें जितना पानी डालना है उतना हम पानी डाल देंगे धो धो के। और ये देखिए भगोना, क्योंकि उसमें हमने मट्ठा वगैरह घोला तो ना ठीक हो जाएगा। तो खद्दा आने लग रहा है, आप लोग देख सकते हो हमारी कढ़ी में। और हमने कंटिन्यू चलाई है कढ़ी, क्यों छोड़ी नहीं एक मिनट। यहाँ पकौड़ियों के लिए बैटर तैयार कर रही हूँ, उसमें थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा खाना सोडा और दो बड़ी चम्मच आटा। आटा मैं इसलिए घेरती हूँ उससे पकौड़ियाँ बहुत मुलायम बनती हैं। आप ज़रा सा आटा ज़रूर लगाएं बेसन में, उससे पकौड़ियाँ आपकी बहुत नरम और अच्छी बनेंगी। यहाँ देखिए हमारी कढ़ी भी पक के खूब अच्छी तरह से तैयार हो गई है। तो चलिए दिखाती हूँ आप लोगों को ना देरी करके। तो यहाँ देखिए हमारी कढ़ी भी कितनी अच्छी तरह से पकने लग रही है और खद्दा भी कितनी अच्छी तरह से आने लग रहा है। यहाँ बन रहे हैं चावल और संडे का दिन तो फ्रेंड ऐसे ही चला जाता है, पहले सुबह भागम भाग काम में और फिर आज संडे था, कुछ ना कुछ तो बनना ही था, तो मैंने सोचा कढ़ी ही बना लेती हूँ। तो देख सकते हो आप पक पक के कितनी हो चुकी है कढ़ी। एक सवा घंटा मैं कढ़ी पकाती हूँ कम से कम भी, उसमें टेस्ट अलग ही आता है फ्रेंड। तो यहाँ चावल भी बनने लग रहे हैं, आप लोग देख सकते हो कढ़ी चावल बिल्कुल रेडी। आटा वगैरह भी लगा लूँगी मैं।
क्योंकि हमारे कड़ी चावल बन जाएँगे, उसके बाद रोटियाँ सेकेंगे, क्योंकि हम खाली चावल नहीं खाते हैं फ्रेंड, एक आधी रोटी ज़रूर लेते हैं, हस्बैंड भी मेरे रोटी खाते हैं पहले, फिर चावल लेते हैं। तो कड़ी हमारी खूब अच्छी तरह से आप लोग देख सकते हो पकने लग रही है। चलिए फटाफट से हमारे चावल बन चुके हैं, दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। और कड़ी भी बन चुकी है बिल्कुल, बस पकौड़ियाँ डालनी रह गई हैं और छोक डालना रह गया है। तो चलिए हमारे चावल बनकर रेडी हैं, ढक देते हैं इन्हें। अब करते हैं पकौड़ियों का छोक। तो ये देखिए फ्रेंड, अगर मेरी छोटी सी वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगेगी तो फ्रेंड मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। और जो न्यू हो मेरे चैनल पे ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी कोई नई वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे। तो यहाँ देखिए हमारी पकौड़ियाँ बिल्कुल रेडी हैं, आप लोग देख सकते हो। और फ्रेंड मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ फ्रेंड मेरी वीडियो को, आप लोगों को अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अगर अच्छी लग रही हो तो फ्रेंड कमेंट में ज़रूर बताना फ्रेंड। तो यहाँ देखिए हमारा खाना बिल्कुल रेडी हो गया है, आप लोग देख सकते हो। पकौड़ियाँ भी मैंने तारने लग रही हूँ। फ्रेंड मेरी वीडियो को सपोर्ट कीजिए, मेरी चैनल को थोड़ी सी भी अच्छी लग रही हो ना फ्रेंड मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो यहाँ देखिए हमने पकौड़ियाँ बिल्कुल रेडी कर ली हैं, आप लोग देख सकते हो। बिल्कुल छोटी छोटी बना रही और फूल कर आप लोग दिखाती हूँ मैं, बिल्कुल एकदम बड़ी बड़ी हो जाएंगी। तो ये दिखाती हूँ आप लोगों को, बिल्कुल छोटी छोटी डालनी है, उससे जो हमारा बैटर है ना एकदम देख सकते हो आप किस तरह फूल रही हैं। तो चलिए हमारी कड़ी पकौड़ियाँ बन चुकी हैं, ये डाल दी हमने सारी कड़ी में पकौड़ियाँ जितनी भी बनाई थी। तो ये देखिए, और एक खद्दा और लगाऊंगी मैं इसमें। और ये देखिए ऊपर से डाल दिए हैं मेथी, ये मेथी मेरी घर की ही सुखाई हुई है फ्रेंड, ये मेथी मैंने घर पे ही सुखाई थी। और जिस कढ़ाई में हमने पकौड़ियाँ तारी थी उसमें चार तेज पत्ते डाल दिए हैं, दो एक लौंग डाल दिए हैं और ये पाँच छः साबुत मिर्चें। इससे कढ़ी में अलग ही टेस्ट आता है। ये चीज़ भून के अब इसमें डाल दूँगी एक कश्मीरी चम्मच भरकर लाल मिर्च, उससे हमारी कढ़ी बिल्कुल अच्छी लगेगी। तो ये देख सकते हो आप लोग, पूरी बड़ी एक चम्मच मैंने इसमें मिर्चें घेर दी हैं। तो ये हमारा छोक खूब अच्छी तरह से भुन गया था। तो चलिए इसे कढ़ाई हम कढ़ी में डाल देते हैं कढ़ाई समेत। तो ये देख सकते हो आप लोग हमारी कढ़ी बिल्कुल बनकर रेडी है। तो चलिए फटाफट से यहाँ सेकने लगी हूँ रोटियाँ, क्योंकि रोटियाँ ज़रूर लेंगे बच्चे भी। तो चलिए रोटियाँ सेकने के बाद सबका लगाती हूँ खाना, बच्चे भी खा लेंगे। और दोपहर का टाइम हो गया है फ्रेंड, बहुत तेज़ धूप हो गई और एकदम से ठंड इतनी चली गई है और इतनी तेज़ धूप निकलने लगी है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा। रसोई में तो कुछ ज़्यादा ही मुझे गर्मी लगती है, इसलिए वगैरह मैंने स्टॉल वगैरह कुछ भी नहीं डाला हुआ है। और खाना बनाते आप लोगों को पता है कितनी गर्मी लगती है। तो चलिए यहाँ सेक लेती हूँ रोटियाँ। तो ये देखिए हमारी रोटियाँ बनकर तैयार हैं और मैं खाना भी साथ के साथ लगाती जा रही हूँ सबका, क्योंकि गर्मा गर्म रोटी खा लेंगे। और कढ़ी चावल तो आप लोगों को पता है अभी अभी बनाए तो वैसे भी गर्मा गर्म है। तो ये देखिए हमारी रोटी फुल कल है बिल्कुल रेडी। तो दिखाती हूँ मैं, बच्चे भी खाना खाने लग रहे हैं। तो चलिए हमारी रोटियाँ सीख चुकी हैं।
तो ये देखिए इन पर मैंने लगा दिया है घी। तो यहाँ देखिए मेरे बच्चे खा रहे हैं खाना, दोनों बहन भाई बैठ के, और धूप आने लग रही है और मैंने इनके लिए खीरा वगैरह भी काट दिया है। खीरा आप लोगों को पता है आ रहा है। तो खाना वगैरह सबका हो गया है फ्रेंड। तो मैंने लगा लिया है अपना खाना फ्रेंड, आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए। तो बस फ्रेंड मैं इस वीडियो को।